देवा करहिया चढ़ौबे शिव बाबा, दूधवा करहिया चढ़ौबे शिव बाबा। कचौड़ी गली कचौड़ी गली सुन कैल बलमू, जब आई है बल महामार हो। कचौड़ी गली सुन कैल बलमू, Mirzapur कैला गुलजार हो। कचौड़ी गली सुन कैल बलमू।
नमस्कार, मैं हूं sweta singh और आप देख रहे हैं aaj tak. गंगा जी के साथ साथ आगे बढ़ते हुए हम उस भूमि पर पहुंचे हैं जहां विंध्य पर्वत से गंगा जी का स्पर्श होता है। मां विंध्यवासिनी की भूमि Mirzapur में हम इस समय हैं। एक ओर प्रयागराज, दूसरी ओर वाराणसी, और इन दोनों बड़े शहरों के बीच Mirzapur की हालत क्या है, क्या कहता है Mirzapur में Voter Ganga Kinare Wala.
बीत गईल तीज का त्योहार हो, कचौड़ी गली सुन कैल बलमू, Mirzapur कैला गुलजार हो। कचौड़ी गली सुन कैल बलमू।
गंगा किनारे का सिद्ध स्थान Mirzapur, और Mirzapur की अपनी समस्याएं रही हैं। हम पहले भी यहाँ पर आए हैं, लोगों से बातचीत की है, पर कितना बदला है Mirzapur और कितना बदलने की उसकी उम्मीद है? बदला है
जी, Mirzapur बदला है। जब आप पहले आए होंगे तो मेडिकल कॉलेज नहीं था, मेडिकल कॉलेज हो गया। यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज बनना शुरू हो गया। चारों तरफ चतुर्दिक सड़कों का विकास हो रहा है। यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर पर अगर देखा जाए तो यहाँ की जो लोकल सांसद उन्होंने बहुत सारा यहाँ पे काम किया है जो मूर्त रूप में दिखाई दे रहा है। इसके पहले जब आए होंगे तो गंगा पूरी तरह से मैली थी, आज गंगा माँ एकदम साफ दिखाई दे रहे हैं जो सब लोग देख रहे हैं। तो Mirzapur पूरी तरह से बदला हुआ है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है और बेहतर से बेहतर Mirzapur हुआ है।
क्या बदला है?
मुझे तो नहीं लग रहा। आप देखिए माँ गंगा का हालत, उसमें कितनी गंदगी है। और भाई साहब ने कहा है कि मेडिकल कॉलेज बन गया है, तो मेडिकल कॉलेज बन गया है लेकिन दवाइयाँ भी नहीं मिल रही हैं। आप मेडिकल कॉलेज?
कब, कब बना
तो बता रहे हैं भैया बन गया,
नहीं, कब बना, किस साल में पूछ रही हूँ मैं।
मेडिकल कॉलेज बनकर तैयार हो गया, बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे हैं और उन्हें अपनी सेवाएं दे रहे हैं।
लेकिन हॉस्पिटल में दवाइयाँ नहीं है।
दवाइयाँ नहीं है आप कह रहे हैं। बदला है Mirzapur?
एकदम बदला है, लोग नहीं बदले हैं। सरकार को जितना बदलना था Mirzapur के लिए उसने बदल दिया। ये गंदगी जो अगर थोड़ी दिख रही है तो वो यहाँ के स्थानीय लोगों की देन है। हम नहीं सुधरेंगे, मोदी जी आकर के इसको साफ करें, ऐसी यहाँ लोगों की वो है सोच। तो बदला तो है Mirzapur.
बदला है नहीं बदला है?
बिल्कुल बदला है Mirzapur, पहले से काफी सुधार हुआ है, मगर और भी अभी और सुधार होने की आवश्यकता है।
क्या क्या सुधरना चाहिए?
खुद को जो है पहले यहाँ की जनता अपने आप को सुधारे और
नहीं, जैसे जैसे सरकार के सामने क्या मुद्दा आपको चा, क्या चाहते हैं अपने सांसद से?
अपने सांसद जी से तो बहुत ज़्यादा अपेक्षा हम लोग नहीं रखते हैं, लेकिन जितना भी कर रही हैं अच्छा कर रही हैं, ठीक ठाक कर रही हैं।
दस साल हो गए उनको सांसद रहते, एक कारखाना मिर्जापुर में नहीं आया। वो केंद्रीय उद्योग मंत्री हैं। यहाँ का पुराना सबसे बड़ा उद्योग है पीतल व्यवसाय। पीतल व्यवसाय के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। जो व्यवसाय चल रहा है वो भी अधिकारियों के दबाव में बहुत जल्दी मिर्जापुर की मंडी बंद हो जाएगी। और अलग से कोई गवर्नमेंट ने, प्रशासन ने व्यवस्था नहीं दिया कि वहाँ अपना वो फैक्ट्री कारखाना चला सके। केवल वो ये दबाव डाल रहे हैं कि आप शहर से कारखाना हटाइए। ठीक है, वो शहर से कारखाना हटा लेगा तो आप इंडस्ट्रियल एरिया तो कोई घोषित करिए, वहाँ सुविधा तो दीजिए, तब तो वहाँ अपना पेट पर्दा चलाएगा। चालीस से पचास हजार मजदूर प्लस यहाँ व्यापारी बेघर हो जाएंगे व्यापार हटने से।
आपका मुद्दा एक वोटर के तौर पर क्या रहेगा?
वोटर के तौर पे
मतलब क्या चाहते हैं आप मिर्जापुर के लिए?
विकास चाहते हैं मिर्जा, हाँ विकास चाहते हैं।
सब मिल रहा है, क्या चाहते हैं?
मिर्जापुर में अब ऐसा कुछ नहीं है जो उम्मीद है, कुछ अलग से चाहा जाए, ऐसा कुछ नहीं है।
अलग से चाहे। ठीक, आप बताइए
यहाँ पे जो मेडिकल कॉलेज बनाया गया है उसमें न कोई डॉक्टर है अभी, न तो कोई आप जांच कराना चाहें तो कोई मशीन वहाँ पे है। ऐसी बस मेडिकल कॉलेज खड़ा कर दिया गया है।
देखिए, मिर्जापुर की सबसे बड़ी समस्या है यहाँ पर व्या-, व्यापार चाहिए। सड़कें और बाकी सारी चीजें तो जो हैं तो वो सांसद और विधायकों का काम है, वो जितना कर भी सकते हैं वो जो है कर भी रहे हैं, मगर मिर्जापुर में व्या-, व्यापार की जो है पोजीशन है उसकी तरफ किसी का ध्यान जो है नहीं है। हम अब जैसे कि यहाँ पर अपना पीतल उद्योग बहुत जो है पुराना उद्योग है, अपना कारपेट का उद्योग बहुत ज्यादा पुराना उद्योग है, मगर हमारे जो भारत सरकार कह रही है कि जो कारपेट का उद्योग है उसको लग, जो लग्जरी प्रोडक्ट है हम उसमें लेकर के आएंगे, जबकि हमारा कारपेट जो मिर्जापुर का हाथ से बुनाई होता है उसको हम लोग कुटीर उद्योग की श्रेणी में लाना भी चाहते हैं।
कैसे आएगा व्यापार?
इसके लिए सरकार से कई बार हम लोगों ने आवेदन भी किया और उनसे आग्रह भी किया। और यहाँ पर सरकार सबसे बड़ी समस्या है, यहाँ पर कालीन उद्योग धीरे धीरे खत्म होने की कगार में है। आज मेरे दादा, मेरे पापा और आज मैं कालीन के उसमें व्यापार में हूँ। इतने नए नए जीएसटी, नए नए नियम, एमएसएमई का नियम, जबकि एक कारपेट का ऑर्डर जब हम लोग को विदेश से आता है तो उसको हम लोग काती खरीदने से लेकर के उसको बना करके भेजने में कम से कम नौ महीने का समय जो है लगता है।
मिर्जापुर कैला गुलजार हो कचौड़ी गली सुन कैला बलमू। मिर्जापुर कैला गुलजार हो कचौड़ी गली सुन कैला बलमू।
क्या मुद्दा है?
मेरा देखिए हमें क्या चाहिए उससे ज़्यादा ज़रूरी है हमें कैसा कैंडिडेट चाहिए जो एक्चुअल में काम कर पाए, करेक्ट। तो मेरा मानना यही है कि आप अपने कैंडिडेट से पहले क्वेश्चन पूछना सीखिए, और सिर्फ ऐसा नहीं कि वो इंसान मतलब आके आपसे बोल, आप अगर उससे पूछेंगे आप सड़क बनवाएंगे,
आप क्या पूछेंगी अपनी अपने कैंडिडेट?
अगर उन्होंने हमसे मतलब आके बोला कि हम सड़क बनवा देंगे, ये कर देंगे, तो हम पहले उनसे पूछेंगे आपके पास कोई प्लान है, कोई स्ट्रेटेजी है, आप पहले उसे बताइए। अगर आप प्रिपेयर ही नहीं है तो आप सिंपल सी बात है, अभी तो आप जरूर बोलेंगे कि हम बनवा देंगे, पर आने वाले टाइम में आप वो कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो जवाब नहीं तो वोट नहीं, ये तो मेरा
जवाब नहीं तो वोट नहीं। क्या मुद्दा है आपका?
मुद्दा मेरा ये है कि आ, मोदी जी दो हज़ार चौदह में जो है मिर्जापुर आए थे और उन्होंने कहा था कि इस चिमनी से धुआं निकलना चाहिए, निकल तो चिमनी से धुआं निकला नहीं, पब्लिक का धुआं निकल गया।
अच्छा, ये कारण बताइए कि बाकी शहरों की अपेक्षा मिर्जापुर उस हिसाब से क्यों नहीं दिखता है, या फिर जिन लोगों को नहीं दिखता है वो क्यों नहीं दिखता? आपको कैसा दिखता है मिर्जापुर?
देखिए, आपने कहा कि बदलाव हुआ या नहीं, सम, सवाल तो ये है कि बदलाव तो प्रकृति का नियम है। क्रमशः जो भी सरकार आती है कुछ न कुछ नए प्लान लेके आती है। मिर्जापुर में आज मेडिकल कॉलेज हुआ तो उससे पहले बैरिस्टर यूसुफ इमाम मंडली चिकित्सालय था, उसी में हॉस्पिटल चलाया जा रहा है मेडिकल कॉलेज का। न तो कार्डियोलॉजिस्ट है, न न्यूरोलॉजिस्ट है, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की जो सुविधाएं होनी चाहिए वो नहीं है।
पर ये ये वही वादे हैं जो मुझे याद आता है पिछले चुनावों में भी किए गए थे, पर हुआ नहीं।
हुआ है, काफी हद तक हुआ है और आगे उम्मीद है कि सब कुछ प्रोसेस वे में है, हो जाएगा। ठीक।
आपके हिसाब से हुआ है?
जी जी बिल्कुल हुआ है। मेडिकल कॉलेज विश्वविद्यालय मिला है, कई कई और परियोजनाएं हैं। यहाँ छह लेन पुल पास हो गया है, बहुत सी चीजें हैं, प्रोसेस वे में है, हो जाएगा।
है प्रोसेस में कि नहीं है?
नहीं, बिल्कुल प्रोसेस में है और काम अच्छा हो रहा है। अनुप्रिया जी जो मंत्री हैं बहुत अच्छा काम कर रही हैं मिर्जापुर के लिए और धीरे धीरे हो रहा है, अच्छा हो रहा है। इसके पहले जो सांसद वगैरह थे जो जो मिर्जापुर के लिए किए क्या नहीं किए उस पहले भी दिखता था और अभी ये अनुप्रिया जी ने जो किया है वो भी दिख रहा है लोगों को। अलग बात है कि किसी को न दिखे वो अलग विषय है। कर रही है अनुप्रिया जी।
आप बताइए।
जी मैम, अपने यहाँ का सबसे बड़ा मुद्दा रोजगार का मुद्दा है। हमारे यहाँ सीमेंट फैक्ट्री हुआ करती थी, बंद हो गई। कंबल फैक्ट्री हुआ करती थी, बंद हो गई। अपने यहाँ कुटीर उद्योग, बर्तन उद्योग और कारपेट का उद्योग, ये तो कब से बंद है मैम।
कब कब से बंद है ये?
सरकार को इस पर चाहिए। हम, हमारे यहाँ युवाओं के लिए रोजगार नहीं है और रोजगार के लिए युवा पलायन कर रहे हैं, गुजरात जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं। हमारे यहाँ पर्यटन के इतने स्कोप हैं, उस पर सरकार का निगाह नहीं है। पर्यटन पर ही अगर काम हो जाए तो रोजगार हो जाएगा।
उत्तर प्रदेश में जैसे हम लोग सुनते हैं कि हजारों करोड़ का निवेश आ रहा है, तो हमारे सांसद को चाहिए कुछ निवेश हमारे मिर्जापुर के लिए लाए। जब इंडस्ट्री डेवलप होगी तो हर चीज अपने आप फ्लरिश होने लगेगा और उससे रोजगार भी बढ़ेंगे, हर चीज बढ़ेंगे, लोगों की कमाई बढ़ेगी। जब लोग टूरिस्ट आएंगे तो उससे भी पैसा आएगा। तो यहाँ निवेश जो आ रहा है वो एक दो चार इंडस्ट्री, बड़ी इंडस्ट्री यहाँ लगे और शहर को स्वच्छ रखा जाए, इससे काफी फायदा होगा।
कई बार क्या होता है कि बड़े शहरों के बीच में अगर कोई एक शहर पड़ जाता है तो क्या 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 यही त्रासदी है Mirzapur की?
ये Mirzapur हमारा सैंडविच शहर हो गया बनारस और इलाहाबाद के Mirzapur.
पर ऐसे में भी तो सांसद चाहे तो कर सकते
यहाँ पर केवल व्यवसाय बढ़ाने की जरूरत है कि रोजगार कैसे बढ़े, लोगों की आमदनी बढ़े, बाकी तो सब कुछ चल जाता है। जेब में पैसा रहेगा तो बाकी चीजें भी बेहतर हो जाएंगी। तो जरूरत है कि व्यापार बढ़े।
हैं, क्योंकि यहाँ पर संभावनाएं बहुत हैं।
हाँ।
मैम, जब से सांसद शब्द समझा हूं तब से वर्तमान सांसद से बेहतर कोई सांसद ही नहीं मिला।
अच्छा, ये सच सच बता दीजिए तो हाथ उठा दीजिए, कितने लोग किसी भी पार्टी से संबंधित हैं? उठा दिए।
मैम अभी तक, मैम अभी तक यहाँ डकैत, अभी तक यहाँ डकैत।
अच्छा, सच में आपको अच्छा लगा? आप क्या करते हैं?
मैम, मैम मेरा व्यापार है और मैं संतुष्ट हूँ, मैं संतुष्ट हूँ मैम।
अच्छा ठीक है, आप
दूसरी चीज, मैं जितने दिन से मैं जानू, जानता हूँ लगभग करके यहाँ पर जब से मैं पांच छह सांसदों को मैं जान चुका हूँ, इसमें 80% डकैत बने हैं मैम, चाहे वो फूलन देवी हो, चाहे वो बालकुमार पटेल हो, चाहे वगैरह कोई भी हो। पहली बार पढ़ी लिखी कोई सांसद हम लोगों के बीच में आई है और हम लोग अपना काम करेंगे, रोजी रोटी हमको मिलेगी। हम अपना काम करना ही नहीं चाहते हैं, चाहते हैं कि बस सांसद महोदया ही हमको भोजन करा दे। मैं पार्टी के नाम नहीं ले रहा हूं, मैं वर्तमान सिर्फ सांसद से संतुष्ट हूं। अब मैं कभी नहीं चाहता, मेरे बस में अगर हो तो मैं कभी नहीं चाहूंगा कि मेरी सांसद इस Mirzapur को छोड़ करके कहीं और अपनी सीट चुने। हम लोगों का यह दुर्भाग्य होगा, वह Mirzapur का नेतृत्व करती रहे, उनके द्वारा ये Mirzapur आगे बढ़ेगा।
मुझे लगता है उनको आपकी बात सुनकर बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन आपके हिसाब से क्या आप इनसे इत्तेफाक रखते हैं?
मैं इनके बात से हंड्रेड परसेंट सहमत हूँ। और ये अच्छा, इन्होंने जो बात कही है कि फर्स्ट टाइम कोई हाईली एजुकेटेड लेडी आई है जिसने इसको वर्क किया है, क्योंकि जो ये पक्का पुल बना हुआ है ये कांग्रेस के समय में बना था, श्यामधर मिश्रा जी थे उस समय, और उसके बाद ये पहली दूसरी बार ये अभी जो सिक्स वे पास हुआ है, इसके अलावा और भी कार्य हुए हैं वो सराहनीय है, और उन्होंने स्टेशन को भी काफी सुधारा है और वो अमृत योजना के अंदर काफी काफी तेज हो रहा है। लेकिन जो सबसे बड़ी कमी है कि व्यापारी जो मीडियम क्लास का है वो बड़ा त्रस्त है, क्योंकि सारा ध्यान गवर्नमेंट का केवल गरीबों पे और उनको फ्री दे के अकरबड़ बनाया जा रहा है। जो नब्बे हजार राशन बांटा जा रहा है, नब्बे करोड़ को, अस्सी करोड़ को, वो बिल्कुल उनको अकड़ बनाया जा रहा है।
सर, वो काम भी करते हैं एक्चुअली। आज ही सुबह मेरी जैसे मुलाकात हुई उन नाविकों से जिन्हें राशन मिल रहा था और जो काम भी कर रहे थे, तो वो चीज तो होती ही।
नहीं, वो तो है, वो they are enjoying a lot.
ये आप कह सकते हैं कि ठीक है, मीडियम कारोबारियों को आप चाहते हैं कि, और ये पहला शहर नहीं है, और भी शहर हैं जहां पर जो मध्य स्तर के जो व्यापारी हैं उनके लिए कुछ सोच रखने की बात सरकार से कही गई है। और वाकई अगर वाकई राजनेता समझना चाहते हैं कि वोटरों के मन में क्या है तो इस बात को उन्हें समझना होगा।
रोजगार की समस्या।
रोजगार की समस्या मिर्जापुर में नहीं है, ये विकास का कार्य है और सबका साथ सबका विकास। विकास करने के लिए आप जिस घाट पे बैठे हुए, हमें लगता है पाँच सात साल पहले आप यहाँ आई थी और इस घाट की दुर्दशा, ये जो गंगा जी बह रही सामने, उस दुर्दशा थी। नमामि गंगे परियोजना का ये गंगा स्वच्छ निर्मल है, अगर घुमा के कैमरा देख लीजिए जाए एक भी कचरा आपको नहीं दिखेगा, पूरा स्वच्छ भारत। दूसरा चीज, इसी जगह न किनारों पर और इसी जगह विकास की संभावनाओं पर होटल व्यवसाय और फिल्म शूटिंग की बात हुई थी। ये इतनी अच्छी जगह हैं कि यहाँ पे फिल्म उद्योग की बहुत संभावनाएं हैं और यहाँ के लोग जैसे झरने, विंडम फाल, मुक्खा फाल, लखनिया दरी, वो इतने विकास करी, कितनी फिल्मों की शूटिंग यहाँ हो गई है और कितने लोगों को रोजगार मिला है यहाँ पर। और हम ये चाहते हैं कि और जो सांसद की बात आ रही है, शायद ही किसी सांसद ने विकास का कार्य किया होगा दस सालों से। हम ये जितनी बार से हैं, इससे पढ़ी लिखी कोई सांसद हुआ नहीं है। और सांसद ने विंध्य कॉरिडोर, विश्वविद्यालय, मेडिकल कॉलेज, सड़कें, ये भटाओ।
जो बातें उन्होंने बताई आप उससे सहमत हैं?
जी बिल्कुल सही है, विकास अच्छा हो रहा है मिर्जापुर में।
सब ठीक है कि नहीं? क्या करते हैं आप?
अभी तो हम प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, साथ में एजुकेशन भी चल रहा है हमारा, तैयारी भी चल रहा है।
अच्छा, अच्छा, मतलब आगे पेपर देने के लिए
जी हाँ, अभी तो यूपी पुलिस का दिया था हमने तो लीक हो गया, उसके लिए सरकार काम कर रही है, जांच भी उस पर बैठी हुई है।
आपको उम्मीद है कि ठीक होगा?
उम्मीद है, लेकिन इसमें क्या होता है कि फिर ओवर एज हो जाते हैं लोग, इसमें परेशानियां बढ़ जाती हैं, जांच में प्रक्रिया थोड़ी लंबी हो जाती है।
तो इस पे कुछ काम करने की।
जी बिल्कुल।
हमारे हिसाब से मैडम जी जो लोग ये सब कह रहे हैं सब ठीक है। मेन चीज यहाँ के लोगों की विचारधारा गलत है। हम भी मिर्जापुर के ही हैं। हम जिस रूढ़िवादिता जिसे लोग कहते हैं ना कि हम जो चीज जानते हैं उसको छोड़ के दूसरी चीज को अच्छा कहेंगे ही नहीं, या हमें बुरा कहना है तो सिर्फ बुरा ठान के आए हैं वही कहेंगे, अच्छा कहना है तो अच्छा ही कहेंगे। जबकि
अच्छा, इनकी समस्या जेन्युइन नहीं है,
हो सकता है कि कुछ जो हाँ नहीं नहीं उनका अपना अनुभव है, मेरा भी अनुभव है कि एक मरीज जाता है, बाईस ठो अटेंडेंट जाते हैं।
तो अपने अनुभव से बोल रहे हैं। मतलब आपका अनुभव कहता है कि यहाँ काम हुआ है मिर्जापुर,
काम की नहीं, मैं, मैं लोगों की समस्याएं जो हैं, समस्याएं पैदा की जाती हैं। कुछ समस्याएं जेन्युइन होती हैं और कुछ तो जबरदस्ती बना दी जाती हैं।
आ, हमारी जो सांसद महोदया हैं उनका काम बहुत अच्छा है यहाँ पे। बस एक ज़रूरत है मिर्ज़ापुर को पर्यटन की मुख्य धारा से जोड़ने का, ताकि युवा रोजगार हो सके हमारे यहाँ।
और उससे काफी रोजगार बढ़ सकता है।
हाँ, बहुत रोजगार बढ़ेगा और किसी को भी अपना घर छोड़ के कहीं दूर नहीं जाना पड़ेगा।
जी,
ये यहाँ पे बहुत मूलभूत ज़रूरत है। बाकी उनका काम बहुत अच्छा है मैम।
देखिए, यहाँ पे अनुप्रिया पटेल जी ने जो काम किया वो पहले के सांसदों ने नहीं किया, ये इन्होंने काम किया। लेकिन वर्तमान समय जो है सच्चाई सब लोग बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अस्पताल जो सरकारी है, है वहाँ पे कोई भी जो है एक बढ़िया डॉक्टर नहीं है। मतलब डॉक्टर है खाना पूर्ति के लिए, लेकिन इलाज जो है सही से नहीं है।
डॉक्टर है भी तो मैम, संसाधन नहीं,
और दूसरी चीज, यहाँ के जो नेता हैं, मोदी जी ने ये जो है खंबा गाड़ दिया है।
संसाधन
जिला अस्पताल स्टेट के अंडर आया ना?
स्टेट
हाँ जी।
हाँ,
के अंदर है।
अब मोदी जी जो है जैसे इन्होंने जो है ये लगा दिया, अब स्थानीय नेता क्या करते हैं, पूरी रोशनी बंद कर दिए हैं।
तो मकड़ी का जाला लगा,
हाँ, इसको कौन साफ करेगा? है तो स्थानीय नेता यही काम कर रहे हैं।
मतलब नगर निगम भी, नगर निगम का भी दिक्कत।
जैसे अनुप्रिया पटेल जी से हम लोग खुश हैं कि जो पहले कभी नहीं हुआ अपने मिर्जापुर में, अनुप्रिया पटेल जी यहाँ पे विश्वविद्यालय ये सब ला रही हैं, ला, चालू कर रही हैं, लेकिन यहाँ पे अभी है नहीं।
हाँ, सांसद कर रही हैं, ले, लेकिन जमीनी नेता जो बाकी नगर निगम ये सब अपना काम नहीं कर रहे हैं।
हाँ, कोई नहीं कर रहा है।
यहाँ पर मूलभूत जो चीजें हैं वो हैं, लेकिन दिक्कत क्या है कि पुरानी चीजों को आगे बढ़ाया नहीं गया, बंद है तो सालों नहीं दशकों से बंद पड़ी हैं। सफाई व्यवस्था नगर निगम के अधीन भी आ जाती है, तो उसका गुस्सा आपका सांसद पर है या
देखिए, इसमें पूर्ण रूप से सांसद या कोई पार्टी या कोई सरकार जिम्मेदार नहीं है।
नहीं? तीनों जगह एक ही पार्टी है तो
है पार्टी है, लेकिन इसमें पब्लिक की भी जिम्मेदारी बनती है कि इसमें सरकार का सहयोग करे। गंदगी फैलाने वाली पब्लिक ज्यादा रहती है, लेकिन सरकार को उसमें सहयोग करती है, लेकिन अपेक्षा उतनी नहीं है कि अपेक्षा की तो उतना सहयोग नहीं देती।
पब्लिक के सहयोग की जो बात आपने की है वो दरअसल मुझे याद आता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में एक बार वहां की जनता का जिक्र करते हुए कहा था और कहा था कि सबको करना पड़ेगा, पब्लिक को करना पड़ेगा। वहां पर बहुत बदलाव आया, बहुत सारी चीजें वहां पर बदली, लेकिन मिर्जापुर की शिकायतें जो थी उनमें से कई लोगों का कहना है कि नहीं बेहतर काम हुआ है, कुछ का कहना है कि नहीं ऐसा नहीं हुआ है। प्रधानमंत्री का चेहरा कितना इंपॉर्टेंट होता है एक सांसद की अपेक्षा? पीएम ज्यादा इंपॉर्टेंट, वो हाथ उठाइए एक बार मैं देखूं, पीएम के लिए वोट पड़ता है या सांसद के लिए वोट?
मोदी, मोदी, मोदी।
और जब जो आप लोग नहीं, जिन्होंने हाथ उठाया है वो प्रधानमंत्री के विरोध में नहीं उठाया है या सांसद के विरोध में?
हम लोग सांसद के विरोध में भी। और भाई साहब ने पहली बात कहा कि फूलन देवी डकैत थी, वो महिला सशक्तिकरण की उदाहरण है। उन्होंने उनके साथ जो अत्याचार हुआ उसका उन्होंने जवाब दिया। तो पहली बात ये बात गलत है कि उनको डकैत कहना है, वो महिला सशक्ति सशक्तिकरण की उदाहरण है। अब इनसे पूछिए।
क्या क्या किनसे? सबको अपना अपना राय देने की वो है, उन्होंने अपनी बात कही, आपने अपनी बात कही।
फूलन देवी ने फूलन देवी ने निरापराध निर्दोष लोगों की निर्मम हत्याएं की और मान्यवर जिस तरह से बता रहे हैं वो डकैत थी, अपराधी थी, माफिया थी और लूट, लूट करती थी।
देखिए दो पक्ष है,
उसका एक ही मकसद था और राजनीति में ऐसे लोगों की कोई जरूरत नहीं, आवश्यकता नहीं है।
ये आप दोनों की, आप दोनों की अपनी अपनी राय है, आपने भी अपनी राय रख दी, उन्होंने भी अपनी राय रख दी, लेकिन मिर्जापुर जो चाहता है वो चीजें आप सबने हमारे सामने रखी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए। Voter Ganga Kinare Wala में मिर्जापुर से अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक।